Hello friends, welcome to Aryamgarh classes. मैं हूं अखिलेश शुक्ला और आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने जा रहा हूं DRDO के बहुत ही एडवांस और फ्यूचरिस्टिक प्रोजेक्ट के बारे में, जिससे हमारे डिफेंस फोर्सेस की ताकत कई गुना बढ़ने वाली है। तो आप इस वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहिए और अगर ये वीडियो आपको ज्ञानवर्धक लगती है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिए। रिसेंटली 5 जून को फाइनेंशियल एक्सप्रेस में एक आर्टिकल पब्लिश हुआ था, जिसमें ये बताया जा रहा था कि जो भारतीय सैनिक हाई एल्टीट्यूड पर रहते हैं उनके लिए DRDO एक exoskeleton डेवलप कर रही है। DRDO का ये जो प्रोजेक्ट है 2019 से ही काफ़ी चर्चा में रहा है। DRDO यानी डिफेंस एंड डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, जो भारत सरकार के रक्षा मंत्रालय के अंदर काम करती है, ये भारतीय सैनिकों के लिए एक exoskeleton technology पर काम कर रही है, जो भारतीय सैनिकों को बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगी उनके ऑपरेशंस में। और 2019 में ही एक और आर्टिकल पब्लिश हुआ जिसमें ये कहा जा रहा था कि जल्द ही भारतीय सैनिक ये टेक्नोलॉजी प्राप्त करने वाले हैं। और 2019 का एक और आर्टिकल जो मैं आपको स्क्रीन पर शेयर कर रहा हूँ, इसे मैंने स्वराज मैगजीन से लिया हुआ है। तो इसमें ये बताया जा रहा है कि भविष्य के भारतीय सैनिक exoskeleton technology की वजह से सुपर वॉरियर होंगे। और पिछली वाले आर्टिकल में जो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, इसमें ये कहा गया था कि वो सुपर सोल्जर होंगे अगर ये टेक्नोलॉजी यूज करते हैं। मैंने यहाँ पर कई बार एक ही वर्ड का यूज किया है जो है exoskeleton. ये होता क्या है एक्चुअली? जो exoskeleton है ये मेडिकल फील्ड से आया हुआ है, जिसका नाम कंकाल है, जिसका अर्थ बोलते हैं हम कंकाल। और आपको पता होना चाहिए कि जो कंकाल होता है, जो मनुष्य का कंकाल होता है या फिर किसी भी जानवर का या फिर किसी भी लिविंग बींग्स का कंकाल होता है, वो बहुत ही ज़्यादा निर्भर करता है कि आप कितना वेट उठा सकते हैं, आप चल सकते हैं। आपके मूवमेंट के लिए, आपके मोबिलिटी के लिए ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। और जो हमारा कंकाल है, इसी की वजह से हम कोई चीज़ उठाकर उठा सकते हैं और काफ़ी टाइम तक इसे होल्ड कर सकते हैं। तो ये चीज़ जो है पहले यानी exoskeleton जो है ये सबसे पहले मेडिकल फील्ड में ही यूज हुआ था और इसका उपयोग हम करते थे जो हमारे ऐसे लोग होते थे जो कैपेबल नहीं होते थे, फिजिकली बहुत ही ज़्यादा उनका डैमेज हो गया होता था, जो चल फिर नहीं सकते थे, उनके लिए ये टेक्नोलॉजी यूज की जाती थी। और ये हमारे शरीर पर एक बाहरी कंकाल की तरह काम करता है, जो आ, हमारे बॉडी के मूवमेंट के साथ सामंजस्य बिठा करके आ, हमारी मदद करता है, हमारे काम करने में, दैनिक रूटीन है उसको काम करने में मदद करता है। तो धीरे धीरे जो मिलिट्री प्लानर्स हैं, जो एक्सपर्ट हैं, उनके समझ में एक बात आई कि ये जो टेक्नोलॉजी है ये हमारे सोल्जर्स के भी काम में आ सकती है। जैसे कि हमारे जो देश का नक्श परिदृश्य है वो उसके उसके फेवर में अगर हम बात करें तो कहीं पे पर्वत है, कहीं पठार है, कहीं पे रेगिस्तान है। तो वहाँ पर जब हमारे सैनिक चलते हैं, अब हमारे सैनिकों को अपनी सिक्योरिटी के लिए और उन्हें सिक्योर रखने के लिए हम उन्हें हैवी आर्मर्स, गन्स और भी बहुत ढेर सारी चीज़ें जो देते हैं जो काफ़ी हैवी होते हैं। अब उसकी वजह से उसे लेकर कैरी करने में उनको दिक्कत होती है और बहुत जल्दी वो थक जाते हैं, जिससे उनकी कैपेबिलिटी होती है जो लड़ने की, जो चलने की, वो काफ़ी कम हो जाती है। ये जो टेक्नोलॉजी होगी उनको मदद करेगी काफ़ी टाइम तक एक वेट को होल्ड करने के लिए और उसे लेकर के मूवमेंट करने के लिए। तो अब चलिए बात करते हैं कि ये जो सूट सॉरी ये जो exoskeleton होता है वो क्या चीज़ है, वो आ, कितने प्रकार का होता है। तो बेसिकली ये दो प्रकार का होता है। एक होता है कि पावर्ड और दूसरा होता है नॉन पावर्ड। पावर्ड में हम बैटरी का इस्तेमाल करते हैं, हाइड्रोलिक्स होते हैं और भी कई ढेर सारे साइंटिफिक टर्म्स होते हैं जिनका उपयोग हम करते हैं, और इसकी वजह से हमें काफ़ी आसानी हो जाती है अपने काम को करने के लिए। अब मैं आपको बता दूं, जैसे आयरन मैन सूट होता है, जो मूवी में आयरन मैन आपने देखा होगा, उसके सूट्स हैं, वो full fledged powered exoskeleton suit हैं, जिसका उपयोग आयरन मैन अपने ऑपरेशंस को परफॉर्म करने में किया करता था। और दूसरा होता है नॉन पावर्ड। नॉन पावर्ड जो सूट होते हैं वो हमारे बॉडी के फोर्स को मल्टीप्लाई करते हैं और हमें बहुत ही ज़्यादा मदद करते हैं। अब अगर आपको ये देखना है कि ये मिलिट्री में कैसे यूज हो सकता है, तो मैं आपको दो मूवीज़ और रिकमेंड करता हूँ, जो आप देखेंगे तो आपको डेफिनेटली इस बात का पता चल जाएगा कि ये सूट्स कैसे काम करते हैं, कैसे होते हैं। तो पहला मूवी मैं आपको दूंगा, टॉम क्रूज़ की मूवी है, टॉम क्रूज़ की जो है एज ऑफ टुमारो, और दूसरी मूवी है एलिजियम। ये दोनों मूवीज़ अच्छे से डिस्क्राइब कर देंगी, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा अगर आप देखते हैं तो कि कैसे ये सूट्स काम करते हैं, कैसे ये काम करता है और इसका उपयोग हम मिलिट्री में कैसे कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं कि जो ये DRDO exoskeleton डेवलप कर रहा है ये कितना पावरफुल है और इसे कहाँ-कहाँ यूज में लाया जा सकता है। ये जो DRDO का exoskeleton है ये बैटरी पावर्ड होगा और इसकी कैपेबिलिटी की बात करें हम तो जो हमारे सैनिक हैं उनको ये एडिशनल 100 केजी का वेट 8 घंटे तक के ऑपरेशनल टाइम तक कैरी करने के लिए कैपेबल बना देगा और इसकी जो बैटरी बैकअप होगी वो 3 से 5 घंटे तक होगी। तो ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ मिलिट्री पर्पस के लिए यानी मिलिट्री ऑपरेशंस के लिए इसका यूज किया जाएगा।
इसका उपयोग हम अपने उन सोल्जर्स के लिए भी करेंगे जो मिलिट्री ऑपरेशंस या फिर अन्य किसी वजहों से चलने फिरने की कंडीशन में नहीं होंगे, वहाँ पे करेंगे और उनको एक क्लोज टू नॉर्मल लाइफ जीने में सहायता प्रदान करेंगे। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और कमेंट्स में हमें बताइए कि DRDO की इस टेक्नोलॉजी के बारे में आप क्या सोचते हैं। तो at the end thank you very much, signing out.